हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम क्यूब फाइंड करने की एक ज़बरदस्त ट्रिक लेकर आए हैं, जिसकी मदद से आप आसानी से किसी भी नंबर का क्यूब फाइंड कर सकते हैं। तो पहले देखते हैं कि आज हम जो ट्रिक करने जा रहे हैं वो किन किन नंबर्स पर एप्लीकेबल होगी। तो सबसे पहले वो नंबर होंगे जो स्टार्टिंग में जिसके वन होगा, जैसे कि 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 और 19, ठीक है। और सेकंड जो है ट्रिक होगी वो उन नंबर पर एप्लीकेबल होगी जिसके यूनिट प्लेस पे वन होगा, जैसे कि थर्टी वन हो गया, फोर्टी वन हो गया, सेवेंटी वन हो गया, नाइन्टी वन हो गया। और थर्ड जो होगा वो उन नंबर पर एप्लीकेबल होगी जो सेम डिजिट के नंबर होंगे, जैसे कि twenty two, thirty three, sixty six, seventy seven, ninety nine and so on, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं उन नंबर का जो वन से स्टार्ट होते हैं। तो वन से स्टार्ट होने वाले नंबर हमारे कौन कौन से हैं, जैसे हमारा ट्वेल्व हो गया, उसका cube thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen और नाइनटीन। ये सारे वो नंबर है जो वन से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं कि इन नंबर्स का क्यूब हम शॉर्टकट ट्रिक से किस तरीके से निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम ट्वेल्व लेते हैं। जैसे हमें ट्वेल्व का क्यूब निकालना है, ठीक है। तो इसके लिए हमें ध्यान देना है कि जैसे वन और टू है तो हम क्या करेंगे, यहाँ वन लिख देंगे, यहाँ टू लिख देंगे। अब टू का मैं स्क्वायर करूँगा तो ये फोर हो जाएगा और टू का क्यूब करूँगा तो एट हो जाएगा, ठीक है। हमने इस तरीके से नंबर को लिख दिया। दोबारा मैं बताता हूँ, जैसे हमारा वन और टू था तो पहले मैंने वन लिखा, फिर टू, फिर हमें क्या करना है, जो सेकंड नंबर होगा हमारा टू है तो टू का स्क्वायर किया, तो टू का स्क्वायर किया मैंने तो हमारा फोर आ गया, ठीक है। और टू का मैंने क्यूब किया यहाँ पर तो ये क्या आ जाएगा हमारा एट आ जाएगा, ठीक है। अब हमें करना क्या है, हमें फर्स्ट वाला बिल्कुल सेम रखना है और लास्ट वाला बिल्कुल सेम रखना है, ठीक है। अब मिडल में जो नंबर हैं उनका डबल कर कर नीचे लिख देना है। तो अगर मैं टू का डबल करके लिखूं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर फोर हो जाएगा, और फोर का डबल करके लिखूं तो ये क्या हो जाएगा हमारा एट हो जाएगा। बस अब हमें कुछ करना नहीं है, इसको ऐड कर देना है। तो ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एट का एट हो गया और फोर प्लस एट ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू हो जाएगा और वन कैरी। अब फोर टू सिक्स और वन सेवन और वन का वन, तो ये जो आया हमारा one thousand seven hundred and twenty eight, ये ट्वेल्व का क्यूब हो गया, ठीक है। तो इसको अच्छी तरीके से समझने के लिए एक और एग्जांपल लेते हैं। अब जैसे क्यूब हमें निकालना है थर्टीन का, थर्टीन का क्यूब निकालना है, ठीक है। तो इसको हम बिल्कुल सेम वैसे ही लिखेंगे, वन थ्री, अब थ्री का अगर मैं स्क्वायर करूं तो ये हो जाएगा नाइन, और थ्री का क्यूब करके लिखूं तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। और सेकंड स्टेप में क्या था, फर्स्ट और लास्ट डिजिट तो बिल्कुल सेम रहेगी और मिडल वाली जो डिजिट है उनका डबल करके उसके नीचे लिख देना है। तो थ्री का डबल किया तो सिक्स, नाइन का डबल किया तो एटीन हो गया। और अब इसे क्या करना है, ऐड कर देना है। तो ट्वेंटी सेवन है, ठीक है, ट्वेंटी सेवन है तो यहाँ जो है हमारा सेवन, टू कैरी हो जाएगा। अब इन्हें ऐड करेंगे एटीन और टू ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन, नाइन और टू कैरी। अब ये हो जाएगा हमारा कितना, ये हो जाएगा हमारा इलेवन का वन और वन कैरी, और ये कितना हो जाएगा टू। तो ये हो गया two thousand one hundred and ninety seven cube हो जाएगा हमारा थर्टीन का, two thousand one hundred and ninety seven, ठीक है। अब एक और देख लेते हैं। अब जैसे हमें क्यूब निकालना है फिफ्टीन का, ठीक है, तो इसको भी बिल्कुल सेम वैसे ही लिखना है। वन फाइव, फाइव का स्क्वायर किया ट्वेंटी फाइव, फाइव का क्यूब किया वन ट्वेंटी फाइव। अब मिडल वाली जो टर्म्स हैं उनको डबल करके लिख देना है। फाइव का, फाइव का हो जाएगा हमारा टेन, ट्वेंटी फाइव का फिफ्टी, और इसको ऐड कर देना है। तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर कितना है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो फाइव आ जाएगा और ये जो ट्वेल्व है वो कैरी चला जाएगा हमारा, ठीक है। अब इसको ऐड करा तो कितना हो जाएगा फिफ्टी, सेवेंटी फाइव और ये हो जाएगा एट्टी सेवन, तो सेवन और एट कैरी, तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। ट्वेंटी थ्री का ये थ्री हो जाएगा और टू कैरी और टू प्लस वन थ्री, तो three thousand three hundred seventy five fifteen का क्यूब हो जाएगा three thousand three hundred and seventy five. तो इस तरीके से हम उन नंबर्स का क्यूब जल्दी से जल्दी फाइंड कर सकते हैं ट्रिक की मदद से, जिसके फर्स्ट जो नंबर है वो वन है। जैसे कि हमारा इलेवन हो गया, ट्वेल्व हो गया, थर्टीन हो गया, फोर्टीन हो गया, फिफ्टीन हो गया, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन और नाइनटीन। तो इन नंबर्स का हम इस तरीके से जल्दी से जल्दी क्यूब फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं वो नंबर जो एंड होते हैं वन से, जैसे कि हमारा twenty one, thirty one, forty one, fifty one, sixty one, seventy one, eighty one और नाइन्टी वन, ठीक है। तो अब इनका क्यूब कैसे निकलेगा अब देखते हैं। तो हम क्यूब फाइंड करते हैं थर्टी वन का, ठीक है। अब हमें थर्टी वन का क्यूब फाइंड करना है, तो इसमें भी बिल्कुल सेम वही स्टेप हमें अप्लाई करने हैं, लेकिन रिवर्स ऑर्डर में। जैसे कि हमारा यहाँ हो गया वन, ये थ्री, अब थ्री का स्क्वायर होता है नाइन और थ्री का क्यूब होता है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। और मिडल वाली टर्म का हम डबल करके लिखते थे, तो एट नाइन का किया तो ये होगा एटीन, थ्री का किया तो सिक्स। अब इसको क्या कर देना है, ऐड कर देना है हमें। तो वन का one, three plus six nine, nine plus eighteen twenty seven, तो ये हो जाएगा सेवन, टू कैरी और ट्वेंटी सेवन और टू, ये हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। तो ये जो आया है हमारा थर्टी वन का क्यूब हो गया, twenty nine thousand seven hundred and ninety one. अब एक और देख लेते हैं इसको अच्छे तरीके से समझने के लिए। जैसे कि अब लिया हमने सिक्सटी वन का क्यूब, ठीक है, तो इसको भी हम रिवर्स ऑर्डर में लिख देंगे। जैसे कि वन सिक्स, सिक्स का स्क्वायर होता है हमारा थर्टी सिक्स और सिक्स का क्यूब होता है हमारा टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन, ठीक है। और मिडल वाली जो टर्म है उसका डबल करके लिखना है, तो मिडल वाली टर्म हमारी है थर्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा हमारा सेवेंटी टू, सिक्स है तो ये हो जाएगा ट्वेल्व। अब इसको क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो ऐड करेंगे वन का वन, ट्वेल्व और सिक्स एटीन, एटीन का एट, वन कैरी, और इसको ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा वन हंड्रेड एंड नाइन, तो नाइन आ गया और यहाँ टेन कैरी, तो इसको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। तो हमारा जो सिक्सटी वन का क्यूब हो गया वो हो गया हमारा two lakh twenty six thousand nine hundred and eighty one. ये हो गया सिक्सटी वन का cube, two lakh twenty six thousand nine hundred and eighty one. अब हम वो नंबर देखते हैं जो सेम डिजिट के होंगे, ठीक है। अब जैसे नंबर है हमारे पास सेम डिजिट वाले, जैसे ट्वेंटी टू का क्यूब, थर्टी थ्री का cube, forty four, fifty five, sixty six, seventy seven, eighty eight और नाइन्टी नाइन। अगर इन नंबर का हमें क्यूब निकालना हो तो कैसे निकलेगा वो देखते हैं। अब लेते हैं जैसे कि हमारे पास ट्वेंटी टू, जैसे हमें ट्वेंटी टू का क्यूब निकालना है, ठीक है। तो हमें करना क्या है, जो भी नंबर हमारे पास दे रखा है, यहाँ पर कौन सा नंबर है, टू टू है, तो हम क्या करेंगे उसका क्यूब करके चार बार लिख लेंगे। तो टू का क्यूब होता है हमारा एट, एट, एट और एट। जो मिडल वाले नंबर हैं उनका डबल करके लिख देंगे, तो एट का डबल हो गया हमारे पास सिक्सटीन, एट का हो गया सिक्सटीन और इसको ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा एट और सिक्सटीन और एट ट्वेंटी फोर, फोर और टू कैरी, ट्वेंटी फोर और टू ट्वेंटी सिक्स, टू कैरी और ये हो जाएगा हमारा टेन। तो ये हो गया हमारा ten thousand six hundred forty eight जो है ट्वेंटी टू का क्यूब हो गया। एक और देखते हैं एग्जाम्पल, अब जैसे कि हमें क्यूब फाइंड करना है थर्टी थ्री का, ठीक है, तो इसको भी हम कैसे लिखेंगे, थ्री है तो थ्री का क्यूब लिख देंगे फोर टाइम, तो थ्री का क्यूब होता है twenty seven, twenty seven, twenty seven और ट्वेंटी सेवन, और मिडल वाले जो नंबर्स हैं उनका डबल करके लिख देना है, तो ये हो जाएगा हमारा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर, और इसको ऐड कर देना है। तो ऐड करेंगे जो होगा ट्वेंटी सेवन का सेवन हो गया और टू कैरी, इसको ऐड करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा सेवेंटी, एट्टी वन और eighty three, three eight carry, इसको ऐड करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा एट्टी नाइन, तो नाइन और एट कैरी, और इसको ऐड किया तो हमारा कितना हो गया ये थर्टी फाइव, तो thirty five thousand nine hundred and thirty seven जो है थर्टी थ्री का क्यूब हो गया, thirty five thousand nine hundred and thirty seven, तो ये इसका क्यूब हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम सेम डिजिट वाले नंबर्स का क्यूब फाइंड कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, वो भी इस ट्रिक की मदद से। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.